नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं newsclick पर खोज खबर कार्यक्रम। नए भारत के नए दौर में आपका दिल से स्वागत है। दो बिल्डिंग, दो टावर को गिराने के लिए जो पूरी प्रक्रिया करीब 12 से 13 सेकंड तक चली, उसने पूरे मीडिया को हिला दिया। सुबह से शाम तक की एक्सरसाइज सबसे बड़ी खबर रही और इससे एक बात जो बहुत साफ हो गई वह यह कि आखिर क्यों मोदी जी के जो खास दोस्त हैं, जो खास कॉरपोरेट दोस्त हैं, वह आखिर इतना जतन क्यों कर रहे हैं मीडिया को खरीदने के लिए, वहां अपनी पैठ बनाने के लिए, जबकि दूसरे पुराने दोस्त अंबानी जी का पहले से ही तगड़ा स्टेक है मीडिया में। यहां पर जो दो टावर को गिराने की प्रक्रिया की हम बात कर रहे हैं, आपको स्क्रीन पर एक बहुत खास मेन्यू दिखाई दे रहा है। इसको ध्यान से देखिए। यह भारतीय मीडिया, भारतीय लोकतंत्र की कहां तक की पहुंच हुई है 75 साल में, इसकी कहानी अपने आप में कह रहा है। यह बता रहा है कि इंडियाज बिगेस्ट डिमोलिशन गेस्ट कितने बजे पहुंचेंगे लेमन ट्री होटल में, किस समय चाय होगा, किस समय खाना होगा, किस समय वहां पर वो जाके नज़ारा देखेंगे और उसके बाद हाई टी के बाद वापस चले जाएंगे। इस पर अलग-अलग ढंग से सोशल मीडिया पर जिस तरह से मीडिया एक्टिव रहा, बाकी तमाम लोग एक्टिव रहे, उसने खाली तोड़ दी जब भारत की क्रिकेट में जीत हुई। और इसे भी लेकर जिस तरह से बीसीसीआई के प्रमुख Jay Shah और भारतीय झंडे के प्रति उनका जो प्रेम आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, यह थोड़ा सा दूसरे ढंग का ब्रेक और एंटरटेनमेंट हम सबके लिए कर पाया। लेकिन जो बड़ा सवाल है कि जो परसेप्शन की लड़ाई है, जो अवधारणा की लड़ाई है, जो खबर नहीं है उसे खबर बनाने की जो होड़ है, वह किस तरह से चल रही है, जो क्रोनोलॉजी है, उसे समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि यह दिमाग का खेल है। दिमाग पर कब्जे से ही जीता जाएगा या जीता जा रहा है यह खेल। अब एक बहुत अहम सवाल कि ये जो खेल है, लोकतंत्र को जिस तरह से खेल में तब्दील किया गया है, इसके नियम अलग-अलग हैं। हम सब देख रहे हैं कि किस तरह से jharkhand की सरकार को गिराने के लिए केंद्र सरकार पूरा जोर लगाई हुई है, एक के बाद एक कदम उठाए जा रहे हैं। इस क्रम में jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर जो भ्रष्टाचार का आरोप लगा है, चुनाव आयोग जिस तरह से उन्हें डिस्क्वालीफाई करने की प्रक्रिया को आगे बढ़ा रहा है, तमाम तरह की खबरें आ रही हैं, उसने बड़े पैमाने पर jharkhand में खलबली मचाई है। एक ऐसी खलबली जिसे लेकर साफ हो रहा है कि किस तरह से jharkhand में जो विपक्ष की सरकार है उसे बचाया जा सकता है। यहाँ ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का मामला बना है कि खुद हेमंत सोरेन जो मुख्यमंत्री हैं, मंत्री हैं, उन्होंने किस तरह से एक खान को आवंटित किया अपने ही समूह के लिए। मामला बहुत गंभीर है, लेकिन यहाँ पर कुछ और मामले याद दिलाना बेहद ज़रूरी है। जैसा हमने पहले कहा कि खेल एक है, लेकिन अलग-अलग पार्टी के लिए नियम अलग। मिसाल के तौर पे ये जो खबर हम आपको दिखा रहे हैं यह सिक्किम से है। सिक्किम के मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग भी इसी तरह के एक मामले में फंसे थे। उन्हें अक्टूबर 2019 को बाईपोल उपचुनाव करके पद पर बने रहने दिया चुनाव आयोग ने। वहां तो तमांग के खिलाफ भ्रष्टाचार का मामला था, उन्हें दोषी करार दिया गया था, एक साल की सजा थी। सब कुछ को बाईपास करते हुए किस तरह से चुनाव आयोग ने उन्हें सत्ता में बने रहने का पूरा का पूरा रास्ता खोला था, यह हम सब ने देखा था। सवाल उठ रहा है कि आज जब jharkhand सरकार को निशाने पे लिया जा रहा है तो क्या इसकी एक बड़ी वजह वहां पर विपक्ष की सरकार होना है? क्या एक खेल के दो नियम अब नए भारत का नया नॉर्मल बन चुका है? दोस्तों, किस तरह से जब सिस्टम बलात्कारियों के पक्ष में खड़ा होता है तो निशाने पर सिर्फ Bilkis Bano नहीं होती हैं। यह बात हमें लगातार दोहरानी जरूरी है और अगर हम ना भी दोहराएं तो जिस तरह की खबरें हमारे इर्द गिर्द आ रही हैं, हमारे आपके सामने हैं, वे चीख चीख कर चिल्ला रही हैं कि एक बार जब सिस्टम और समाज बलात्कारियों को राहत देने, उनके पक्ष में खड़ा होने की उतर आता है, तब सवाल सिर्फ Bilkis Bano का नहीं होता है। हम सबने देखा कि 15 अगस्त 2022 को किस तरह से Gujarat में 2002 में जो सांप्रदायिक नरसंहार हुआ था, बड़े पैमाने पर हिंसा हुई थी, जिसकी शिकार Bilkis Bano बनी थी, उनके साथ सामूहिक बलात्कार हुआ था। और इस 15 अगस्त को उनके 11 आरोपियों को, जिसमें बलात्कारी और हत्यारे दोनों शामिल थे, कॉन्स्पिरेटर शामिल थे, उन सबको रिहा कर दिया गया था। और Gujarat में इसमें बड़े पैमाने पर पॉलिटिक्स हो रही है जो हम सब ने देखी, और इसके खिलाफ देश भर में जो आपको स्क्रीन पे तस्वीरें दिखाई दे रही हैं, वे बता रही हैं कि बड़े पैमाने पे लोगों का आक्रोश आया, महिलाएं आईं, महिलाओं ने कहा कि यह भारतीय महिलाओं का अपमान है, बलात्कारियों का सम्मान है और देश के कॉन्स्टिट्यूशन की धज्जियां उड़ाने वाला काम है। उस समय कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ लोग ऐसे थे जिन्हें लग रहा था कि यह सिर्फ तब होगा जब पीड़िता मुसलमान होगी। लेकिन अब आप देखिए, जो खबरें हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, आपको स्क्रीन पे दिखा रहे हैं, वह बता रही हैं कि बलात्कारियों के पक्ष में जब सिस्टम खड़ा होता है, समाज का एक तबका खड़ा होता है, बलात्कारियों की जाति देखता है, कभी ब्राह्मण बनाता है, कभी कुछ और बताता है, वह सिस्टम हिंदू महिला के पक्ष में भी नहीं खड़ा होता। अब देखिए, मध्य प्रदेश के खजुराहो के ब्रह्मेश्वर धाम के पीठाधीश्वर आचार्य लवलेश तिवारी 24 अगस्त को छह महीने बलात्कार के आरोप में जेल में रहकर बाहर आते हैं। रात का समय है और अब आप देखिए कि किस तरह से उनके स्वागत में भीड़ जुटती है, नारे लगाती है, उनका स्वागत करती है, उन्हें मालाएं पहनाती है और पूरा का पूरा जुलूस निकलता है। क्या यहां पर जो जुलूस में लोग शामिल हैं वे उस पीड़िता, उस महिला के पक्ष में खड़े होने के लिए तैयार नहीं हैं? क्यों? क्योंकि वजह धर्म है, लेकिन शायद यहां बलात्कार का आरोप जिस पर है और जिसने शिकायत की है, दोनों का धर्म एक है। यानी महिलाओं के खिलाफ जो सिस्टम खड़ा होता है वो एक स्टेज पर जाकर सबको एक ही ढंग से ट्रीट करता है। कर्नाटक से ये जो खबर आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, यह चित्रदुर्गा शहर में जगतगुरु मुरुघराजेंद्र विद्यापीठ मठ के जो मुखिया हैं शिवमूर्ति मुर्ग, उनके मठ में रहने वाली दो बच्चियों से जुड़ी हुई है। ये दो बच्चियां बहुत हिम्मत जुटाकर सबके सामने आकर उन्होंने यह आरोप लगाया कि यह जो शख्स है, जो इस मठ का मुखिया है, वह तकरीबन साढ़े तीन साल से उनका यौन शोषण कर रहा है। लेकिन हैरानी की बात देखिए, दुख की बात देखिए कि इस व्यक्ति पे आरोप जिन बच्चियों ने लगाया, उनके समर्थन में उतरा कौन? सबसे पहले उनके समर्थन में जो उतरे उनका नाम है बी एस येदियुरप्पा। जी हाँ, बी एस येदियुरप्पा। ये वही शख्स हैं जो कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, जो भाजपा के नेता हैं, जिन्हें अभी ही अभी भाजपा ने अपनी शीर्ष बॉडी में जगह दी है। और देखिए कितनी निर्लज्जता से इन दो बच्चियों के खिलाफ वह स्टेटमेंट देते हैं और वह कहते हैं कि यह आरोप झूठ है। बिना जांच के वो इस मठाधीश को निर्दोष साबित करते हैं। यह पूरा का पूरा जो तंत्र है, जो रेपिस्ट को सपोर्ट करने वाला है, बलात्कारियों के पक्ष में खड़ा हुआ है, यह महिला हिंदू हो या मुसलमान हो या कोई भी धर्म की हो, निश्चित तौर पर यह उस पर हमला करने वाला तंत्र है। अब आइए देखते हैं कि पूरा का पूरा तंत्र किस तरह से काम करता रहा है और इसमें हमें शुक्रगुजार होना चाहिए Supreme Court की रिटायर्ड जज न्यायाधीश Indu Malhotra का। उनका एक वीडियो बहुत वायरल है, आप भी देखिए। इससे पता चलता है कि न्याय प्रणाली के भीतर किस तरह की सोच है, किस तरह से न्याय प्रणाली ऑपरेट करती है। वह एक मंदिर के सामने कुछ लोगों से बात करते हुए कहती हैं कि कम्युनिस्ट सरकारें हिंदू मंदिरों पर कब्जा करना चाहती हैं रेवेन्यू के लिए, राजस्व के लिए।
Can you, you know, exclude them from the administration? That's what happens with these communist governments. They want to just take over because of the revenue.
और यहाँ पर वह जिक्र कर रही हैं केरल के श्री पद्मनाभ स्वामी मंदिर का, और फिर कहती हैं खुलकर कि उन्होंने और जस्टिस यू यू ललित, जो इस समय हमारे देश के प्रधान न्यायाधीश हैं, उन्होंने किस तरह से इस प्रयास को सफल नहीं होने दिया। यहाँ हम आपको बता दें कि वह हवाला दे रही हैं जुलाई 2020 में Supreme Court के उस फैसले का जिसमें उन्होंने जस्टिस ललित के साथ मिलकर इस मंदिर के मेंटेनेंस और मैनेज करने का काम, उसकी जिम्मेदारी त्रावणकोर के शाही खानदान को दे दी थी। ये बहुत अच्छा है कि यह जज रिटायर होने के बाद खुलकर अपने विचार लोगों तक रख रही हैं। यहाँ बस हम आपको याद दिला दें कि ये वही जज हैं, Supreme Court के रिटायर्ड जज, जिन्होंने सबरीमला मंदिर में महिलाओं का जो पूरा आंदोलन चला था कि उन्हें प्रवेश मिलना चाहिए, जो केस चला था, उसमें उन्होंने महिलाओं के खिलाफ अपना वर्डिक्ट सुनाया था। मिसाल अनगिनत है, सवाल सिर्फ Indu Malhotra का नहीं, इस तरह की अनगिनत जज धीरे-धीरे हमारे सामने आ रही हैं। हाई कोर्ट की जज प्रतिभा सिंह को भी हम नहीं भूले हैं, जिन्होंने खुलकर कहा कि महिलाओं के लिए मनुस्मृति सबसे बड़ा संविधान है। और उन्होंने यह भी कहा था हमसे और आपसे कि नौकरीशुदा महिलाओं को मनुस्मृति का संज्ञान करते हुए ज्वाइंट फैमिली में रहना चाहिए, संयुक्त परिवार में रहना चाहिए, न्यूक्लियर फैमिली से बचना चाहिए। देश का भविष्य कितना उज्जवल है, इसकी एक ताज़ा मिसाल फिर कर्नाटक से आई है। कर्नाटक में आठवीं के छात्रों को निश्चित तौर पर हमें और आपको बेस्ट ऑफ लक कहना ज़रूरी है, क्योंकि जिस तरह की उनकी पढ़ाई लिखाई हो रही है, जिस तरह से ये मामला सामने आया है कि कर्नाटक में कक्षा आठ की पाठ्य पुस्तक में वीर सावरकर को लेकर जो अध्याय जोड़ा गया है और उसमें जो बातें कही गई हैं वह निश्चित तौर पर एक फेरी टेल जैसा लगती है। लेकिन जिस तरह से तथ्यों को तोड़ मरोड़ कर छोटे बच्चों के दिमाग को दूषित किया जा रहा है, किस खतरनाक स्तर तक ये अभियान चल रहा है, इसके लिए ये चंद लाइनें जरूर पढ़िए। इसमें साफ तौर पर कहा गया है कि जब सावरकर अंडमान की जेल में कैद थे, उन्हें सजा दी गई थी, उनकी कोठरी में चाबी तक की जगह नहीं थी, लेकिन वहां पर बुलबुल चिड़िया आती थी और वह उस बुलबुल चिड़िया के पंखों में बैठकर मातृभूमि की सैर करते थे। जब यह टेक्स्ट बाहर आया, इस पर हंगामा हो रहा है, इस पर बहुत तरह की बातें हो रही हैं, लेकिन एक बात तो बहुत साफ है कि जिस तरह से पढ़ाई लिखाई और जिस विरासत को जिंदा करने की बात प्रधानमंत्री Narendra Modi लाल किले से करते हैं, उसके ये जीते जागते एग्जाम्पल हैं। यहाँ कर्नाटक से ही एक और खबर आई है जिस पर कर्नाटक सरकार को बड़े पैमाने पर घेरा जाना चाहिए था। कर्नाटक के तेरह हजार स्कूलों ने प्रधानमंत्री Narendra Modi को पत्र लिखा है और इस पत्र में उनसे गुहार लगाई है कि राज्य सरकार बेहद भ्रष्ट आचरण कर रही है। प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूलों के एसोसिएशन ने यह पत्र लिखा है और कहा है कि जो इस समय भाजपा की सरकार है वह जिस तरह से रिश्वत पर पूरी शिक्षा को बेच रही है, उसने कर्नाटक के बच्चों का भविष्य संकट में डाल दिया है। दोस्तों, ये सारे सवाल एक बात चीख चीख कर कह रहे हैं आपसे और हमसे कि जिस दिशा में देश को मोड़ा जा रहा है, जिस तरह से एक ही देश में कॉन्स्टिट्यूशन एक है, नागरिकता एक है, लेकिन अलग-अलग नियम लागू किए जा रहे हैं, और सबसे दुख की बात कि बलात्कारियों के पक्ष में जिस तरह से समाज को खड़ा किया जा रहा है, उसमें न आप सुरक्षित हैं न हम। और निश्चित तौर पर हमें और आपको मिलकर आवाज़ उठानी होगी। आपसे अपील है, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए newsclick KhojKhabar। शुक्रिया।